Hello friends, welcome to English rank channel. मैं यूक्रेन रशिया वार देख देख के थक गया हूँ। तुम लड़ लड़ के थक गए थे, मैं चिल्ला चिल्ला के थक गया हूँ। वह खेल खेल के थक जाएगा। देख देख कर, चल चल कर, पढ़ पढ़ कर, मतलब किसी काम को कर कर के थक जाना या थक गए थे या थक जाएंगे, इन सभी के लिए आप इंग्लिश में यूज़ करेंगे टायर्ड ऑफ। टायर्ड ऑफ। चलिए अब सेंटेंस के स्ट्रक्चर को समझ लेते हैं। सेंटेंस को स्टार्ट करेंगे, सबसे पहले आएगा subject plus is am are में से कोई हेल्पिंग वर्ब आएगी जो अकॉर्डिंग टू टेंस होगी। तो प्रेजेंट टेंस के लिए हम हेल्पिंग वर्ब यूज करेंगे इज, एम या आर। इसके बाद पास्ट टेंस के लिए अगर बात बोली जा रही है तो हम यूज करेंगे वॉज या वर, और फ्यूचर के लिए हम यूज करेंगे will be. इसके बाद हम ऐड करेंगे टायर्ड ऑफ, और इसके बाद हम ऐड करेंगे वर्ब की fourth form verb plus ING या जेरेंड। चलिए अब एग्जाम्पल्स की हेल्प से और अच्छे तरीके से समझ लेते हैं। मैं यूक्रेन रशिया वार देख देख कर थक गया हूँ। I am tired of seeing Ukraine Russia war. I am tired of seeing Ukraine Russia war. तुम लड़ लड़ के थक गए थे। You were tired of fighting. You were tired of fighting. मैं चिल्ला चिल्ला के थक गया हूँ। I am tired of shouting. I am tired of shouting. वह खेल खेल के थक जाएगा। He will be tired of playing. He will be tired of playing. मैं बोल बोल के थक गया हूँ। I am tired of speaking. I am tired of speaking. वह नाच नाच के थक गई है। She is tired of dancing. She is tired of dancing. Friends, अब आपके सामने दो प्रैक्टिस सेंटेंसेस हैं। मैं इंतज़ार कर कर के थक गया हूँ और वे चल चल के थक गए थे। आप इन दोनों सेंटेंसेस को इंग्लिश में कैसे बोलेंगे अपने आंसर्स कमेंट सेक्शन में मेंशन कर सकते हैं। एंड आई होप आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है और यूजफुल लगा है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और english rank channel को सब्सक्राइब करें। Keep learning and thanks for watching.